नए डिजिटल एंटर्पेर्णर पैदा हो रहे हैं। राजस्तान के अजमेर जिले के सेठा सी रावज जी दरजी ओनलाइन इस्टोर चलाते हैं। आप सोचेंगे ये क्या काम हुआ। दरजी ओनलाइन दरसल सेठा सी रावत कोवीड के पहले टेलरिंग का काम करते थे। कोवीड आया तो रावत जी ने इस चुनोति को मुश्किल नहीं बल्कि आउसर के रूप में लिया। उन्होंने कॉमन सर्विस सेंटर यानी CSCE स्टोर जोइन किया और ओनलाइन कामकार शुरू किया। उन्होंने देखा कि ग्राहक बड़ी संख्या में मास्का ओर्डर दे रहे हैं। उन्होंने कुछ महिलाओं को काम पर रखा और मास्क बनवाने लगे। इसके बाद उन्होंने दरजी ओनलाइन नाम से अपना ओनलाइन स्टोर शुरू कर दिया। जिसमें और भी कही तरह से कपड़े वो बना कर बेचने लगे। आज डिजिटल इंडिया की ताकत से सेठा सींजी का काम इतना बढ़ चुका है कि अब उन्हें पूरे देश से ओर्डर मिलते हैं। सैंकडो महिलाओं को उन्होंने अपने यहां रोजगार दे रखा है। डिजिटल इंडिया ने यूपी के उन्नाओं में रहने वाले ओम प्रकास सींजी को भी डिजिटल एंटर्परिनर बना दिया है। उन्होंने अपने गाउं में एक हजार से ज़्यादा ब्राडबेन कनेक्शन सापित किये हैं। ओम प्रकास जी ने अपने कॉमन सर्विस सेंटर के आसपास निशुल का वाइफाई जोन का भी निर्मार किया है। जिससे जरुवतमन लोगों की बहुत मदद हो रही है। ओम प्रकास जी का काम अब इतना बढ़ गया है कि उन्होंने बिच से ज़्यादा लोगों को नोकरी पर रख लिया है। ये लोग, गाउं के स्कूल, अस्पताल, तैसील आफिस और अंगनवाडी के अंदरों तक ब्राडबेंड कनेक्शन पहुंचा रहे हैं और इसे रोजगार भी प्राप्त कर रहे हैं।